Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, इस वीडियो में आज sports training के अंतर्गत Strength, Endurance, इन सबको डेवलप करने की विधियों की जो खोज है किसने किया है, कौन-कौन सी विधियां हैं, इसके बारे में बता रही हूं। दोस्तों, ये आपके लिए वेरी इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है। 100% इससे 1 2 3 क्वेश्चन हर बार आते हैं। कोई भी क्वेश्चन पेपर उठा के देख लीजिए। तो वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिएगा, विधिवत नोट्स बना लीजिएगा। 100% इससे बाहर आपके एक भी क्वेश्चन नहीं आएंगे, 100% गारंटी है। तो दोस्तों चलिए जानते हैं वे कौन-कौन सी विधियां हैं और किसने खोज किया है। सबसे पहले बात करते हैं स्ट्रेंथ डेवलप मेथड, यानी शक्ति विकसित करने की विधियां कौन-कौन सी हैं। Isotonic, isometric, isokinetic. Isotonic की खोज किसने किया है? ली डोने ने किया 1953 में। एंड आइसोमेट्रिक की खोज किसने किया? हेटिंगर व मूलर ने 1954 में। नेक्स्ट है आइसोकाइनेटिक की खोज किसने किया? जेम्स पेरिन ने 1968 में। एंड दोस्तों इसके बारे में थोड़ा जान लेते हैं कि आइसोटोनिक, आइसोमेट्रिक, आइसोकाइनेटिक क्या है। इसके बारे में मैं डिटेल में वीडियो बना चुकी हूँ, उस सब वीडियो को वॉच करके आप इसके बारे में डिटेल में जान सकते हैं। बट कुछ इसके बारे में बता देती हूँ। जैसे कि दोस्तों आइसोटोनिक, आइसोटोनिक का तात्पर्य शाब्दिक अर्थ होता है आइसो प्लस टोनिक। आइसो मतलब सेम, टोनिक मतलब तनाव, यानी सेम तनाव, जिसमें तनाव बना रहता है और पेशियां, पेशियों की लंबाई जो है घटती बढ़ती रहती है। जैसे कि ये दो प्रकार का होता है isotonic, eccentric, concentric. Eccentric, concentric, यानी कंसेंट्रिक यानी फ्लेक्शन मूवमेंट जो होता है, जब हम डंबल का अभ्यास करते हैं तो ऊपर की तरफ खींच उसको उठाते हैं तो वो कंसेंट्रिक हो गया, यानी मांसपेशी कंट्रैक्ट हो रही है और पेशियों की लंबाई जो है वो घट रही है। एंड जब इसेंट्रिक यानी जब हम उसको नीचे की तरफ लाते हैं डंबल्स को, तो हमारा एक्सटेंशन मूवमेंट हो रहा है, यानी फैलाव हो रहा है और पेशियों की लंबाई बढ़ रही है। तो इसमें क्या होता है, वजन के साथ इसका प्रशिक्षण किया जाता है आइसोटोनिक का।
तो इसमें इसको डायनामिक स्ट्रेंथ भी कहते हैं। आइसोटोनिक को क्या कहते हैं? डायनामिक स्ट्रेंथ भी कहते हैं। जैसे कि दोस्तों इस बार यूपी टीजीटी में क्वेश्चन आया था कि डायनामिक स्ट्रेंथ को हम कह सकते हैं, क्या कह सकते हैं? आइसोटोनिक। इसको ध्यान में रखिएगा, आइसोटोनिक को डायनामिक स्ट्रेंथ, आइसोमेट्रिक को स्टैटिक स्ट्रेंथ, ठीक है। अब बात करते हैं आइसोमेट्रिक के बारे में जान लेते हैं। आइसोमेट्रिक क्या होता है दोस्तों? इसका शाब्दिक अर्थ होता है iso plus metric. Iso plus metric, iso का मतलब सेम, मेट्रिक मतलब लंबाई, यानी सेम लंबाई, मांसपेशियों की लंबाई घटती बढ़ती नहीं है और इसमें कार्य होता हुआ दिखाई नहीं देता है। जैसे कि दीवार को धक्का मारना, जैसे कि इसमें मांसपेशियों की लंबाई बढ़ नहीं रही है और समान, एक समान तनाव है और पेशियों की लंबाई घट बढ़ नहीं रही है, कार्य होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है। एंड नेक्स्ट है आइसोकाइनेटिक। आइसोकाइनेटिक में क्या होता है? ये मशीनों या मशीनों के प्रयोग से होता है। जैसे ये पानी वाले खेलों में ज्यादा होता है। इसमें क्या होता है कि जो गति होती है एक समान होती है, एक समान गति होती है। जैसे आप मशीन पे कोई अभ्यास कर रहे हैं, एक सेट हो गया तो एक समान गति से ऊपर नीचे वो हो रहा है, तो मशीनों के द्वारा होता है। ज्यादातर पानी वाले खेलों जैसे रोइंग, तैराकी आदि में इसका प्रयोग होता है, ठीक है। पानी वाले खेलों में ध्यान रखिएगा आइसोकाइनेटिक। ये तो था दोस्तों स्ट्रेंथ डेवलप करने की विधियां, उसकी खोज किसने की और क्या कार्य है उसका। अब बात करते हैं सहनशीलता विकसित करने की विधियां कौन कौन सी है। जैसे कि दोस्तों सहनशीलता विकसित करने की चार विधियां होती हैं, कंटिन्यूअस, इंटरवल, रिपीटेशन, कंपटीशन। ये चार मेथड होते हैं। कौन कौन से मेथड होते हैं? कंटिन्यूअस, इंटरवल, रिपीटेशन, कंपटीशन। तो इसमें से दोस्तों जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है उसको बता रही हूँ। जैसे कि कंटिन्यूअस मेथड, कंटिन्यूअस मेथड में कंटिन्यूअस मेथड की खोज यानी लगातार प्रशिक्षण की खोज 1920 में अर्नेस्ट महोदय ने किया था। किसने किया था? अर्नेस्ट महोदय ने किया था 1920 में। ये किसको डेवलप करता है? कंटिन्यूअस यानी Endurance को डेवलप करता है। कोई भी चीज कंटिन्यू हो रहा है तो मान लीजिए उसमें Endurance डेवलप हो रहा है, तो ठीक है, कंटिन्यूअस किसको डेवलप करता है? Endurance. नेक्स्ट है फार्टलेक। फार्टलेक मेथड की खोज किसने किया है? 1937 में गोस्टा होमलर ने किया है। किसने किया है? 1937 में गोस्टा होमलर ने किया है। ये क्या डेवलप करता है? Endurance डेवलप करता है, ठीक है। ये भी Endurance, क्योंकि ये कंटिन्यूअस मेथड का ही एक पार्ट है फार्टलेक ट्रेनिंग, तो ये Endurance डेवलप करता है, ठीक है।
एंड दोस्तों नेक्स्ट है इंटरवल मेथड यानी अंतराल प्रशिक्षण, इंटरवल ट्रेनिंग, अंतराल प्रशिक्षण यानी ब्रेक दे दे करके इसमें प्रशिक्षण होता है। इसकी खोज किसने किया था? 1920 में रेंडले व गर्चलर विकिला ने किया था। रेंडले व गर्चलर विकिला ने किया था। ये भी क्वेश्चन इस बार पूछा गया था दोस्तों। इंटरवल मेथड क्या डेवलप करता है दोस्तों? इंटरवल यानी ब्रेक दे करके, ब्रेक दे दे करके इसमें प्रशिक्षण करा जाता है। तो इसमें क्या डेवलप होता है? Endurance एंड स्पीड Endurance यानी सहनशीलता व गति सहनशीलता विकसित होती है। इस पॉइंट को जरूर ध्यान में रखिएगा कौन क्या डेवलप करता है, सहनशीलता व गति सहनशीलता यानी Endurance एंड स्पीड Endurance को डेवलप करता है इंटरवल मेथड। ठीक है, नेक्स्ट है सर्किट ट्रेनिंग। सर्किट ट्रेनिंग दोस्तों इसकी खोज अठारह सौ सत्तावन में एडमसन और मॉर्गन ने किया था। ये भी क्वेश्चन दोस्तों इस बार आया था। सर्किट ट्रेनिंग की खोज किसने किया था? उन्नीस सौ सत्तावन में एडमसन एंड मॉर्गन ने। यह क्या डेवलप करता है दोस्तों? यह Strength Endurance को विकसित करता है। किसको डेवलप करता है? Strength Endurance को। ये भी कंटिन्यूअस मेथड का एक पार्ट है। ठीक है, Strength Endurance को ये भी डेवलप करता है। दोस्तों स्ट्रेंथ विकसित करने की विधियां एंड सहनशीलता विकसित करने की विधियों के बारे में मैंने डिटेल में वीडियो बताया, बनाया है। उस वीडियो को देखने के बाद आपको strength, endurance, flexibility, speed, coordination जितने भी चीजें होती हैं फिजिकल ट्रेनिंग की, एक भी पॉइंट आपसे नहीं छूटेगा। उन सब वीडियोज को आप फिजिकल ट्रेनिंग में जाकर के देख सकते हैं। एंड नेक्स्ट है कुछ मुख्य पॉइंट दोस्तों जिसकी खोज आपको याद रखना वेरी इंपॉर्टेंट है, जैसे कि वेट ट्रेनिंग यानी भार प्रशिक्षण की खोज किसने किया? फ्रेडरिक यान ने किया। यह क्या विकास करता है, क्या डेवलप करता है? स्ट्रेंथ डेवलप करता है वेट ट्रेनिंग। ठीक है, यह वेट ट्रेनिंग क्या है दोस्तों? आइसोटोनिक स्ट्रेंथ का बेस्ट उदाहरण है। ठीक है, इसको याद रखे रहिएगा। नेक्स्ट है प्रेशर ट्रेनिंग, दबाव प्रशिक्षण। दबाव प्रशिक्षण, दबाव प्रशिक्षण की यानी प्रेशर ट्रेनिंग की खोज किसने किया है? विंटर बॉटम ने। किसने किया है? विंटर बॉटम ने। यह क्या डेवलप करता है? यह भी स्ट्रेंथ डेवलप करता है। ठीक है, नेक्स्ट है पिरामिड प्रशिक्षण, इसकी खोज करता है रशियंस लोग हैं। एंड इस, ये भी क्या डेवलप करता है? स्ट्रेंथ डेवलप करता है, शक्ति को विकसित करता है। एंड नेक्स्ट है दोस्तों आर्थर लियडियार्ड प्रशिक्षण। आर्थर लियडियार्ड प्रशिक्षण की खोज किसने किया है? आर्थर लियडियार्ड ने।
एंड ये क्या डेवलप करता है? Endurance डेवलप करता है। नेक्स्ट है टेम्पो प्रशिक्षण। टेम्पो प्रशिक्षण की खोज किसने किया है? जैक डेनियल ने। किसने किया है? जैक डेनियल ने। यह क्या डेवलप करता है? यह भी Endurance यानी सहनशीलता को डेवलप करता है। नेक्स्ट है ऑटोजेनिक प्रशिक्षण। ऑटोजेनिक प्रशिक्षण की खोज किसने किया है? हेनरिक स्क्लच ने किया है। और यह किसका डेवलप करता है दोस्तों? यह हमारे दिमाग को शांत रखने के लिए काम आता है, ठीक है। यह क्या करता है? हमारे दिमाग को शांत रखता है। इसकी खोज 1920 में हेनरिक स्क्लच ने किया है। नेक्स्ट है सुपर कंपनसेशन। सुपर कंपनसेशन की खोज किसने किया है दोस्तों? निकोलाई एन एकोलेव ने किया है, ठीक है। तो दोस्तों ये था आपके लिए वेरी इंपॉर्टेंट खोजें एंड डेवलप करने की विधियां। दोस्तों इससे बाहर एक भी क्वेश्चन विभिन्न खोजों से नहीं आ सकता है, ये हंड्रेड परसेंट गारंटी है। इन सभी को आप नोट्स बना लीजिए और इतना डिटेल में एक जगह सभी चीजों को कोई नहीं बताया होगा। तो दोस्तों I hope कि सभी पॉइंट आपको समझ में आए होंगे, आपने नोट्स भी बना लिया होगा। एंड दोस्तों वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया कीजिए दोस्तों अपने ग्रुपों में, अपने दोस्तों के साथ, जिससे मुझे एक नया मोटिवेशन मिलता रहे, जिससे आपके लिए मैं डेली बेसिस से वीडियो इसी तरह बनाती रहूं। एंड दोस्तों पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी मैं नया वीडियो अपलोड करूंगी उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।